Hello everyone, welcome to my channel. Today we are going to the discuss NCERT solution for class 12 Flamingo English book Aunt Jennifer's Tigers poem जो है ये लास्ट पोएम है फ्लेमिंगो बुक की और पोएम सिक्स। इससे पहले जो प्रीवियस चैप्टर्स हैं या पोम्स हैं उनके क्वेश्चन आंसर स्टूडेंट फिनिश हो चुके हैं। उनके जो अगर आपको नोट्स चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पे जाके लिंक से लिंक के थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ जाके क्लिक करिए और आपको सभी पीडीएफ एक अरेंज फॉर्मेट में मिलेंगे। अगर आपको कोई क्वेश्चन में डाउट है या कोई आपका कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, कोई सजेशन दे सकते हैं। और जो भी ये क्वेश्चन आंसर है बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में है, कोई भी इसमें ऐसा टफ लैंग्वेज नहीं है कि you can't understand. तो आप अपने खुद के अपने ऑन वर्ड्स ऑन सेंटेंसेस में अपने आंसर को लिख सकते हैं बहुत ही ईजिली और बहुत ही क्लियर आपको एक एक लाइन समझ आएगी और बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके लिए एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से भी। और क्वेश्चन आंसर जो आपके पूरा एक चैप्टर का रिव्यू होता है उसके थ्रू आप उसको पूरे चैप्टर को भी समझ सकते हैं। इसको कह सकते हैं हम लाइक अ शॉर्ट समरी। तो हम लेट्स बिगन स्टार्ट करते हैं। How do denizens and chivalric add to our understanding of tiger's attitude. जो डेनिजेंस का मीनिंग क्या होता है और शिवलरिक का मीन्स क्या होता है, दोनों का मतलब पहले आपको पता होना चाहिए। That the mean यहाँ पे पोएट आपसे पूछ रहा है कि उसने इन दोनों वर्ड्स को किस तरीके से टाइगर के एटीट्यूड से हमें समझाने की कोशिश करी है और किस तरीके से रिलेट करा है उसने अपने पोम को। तो डेनिजेंस का मीन होता है रेजिडेंट, यानी कहीं पे रहना, जैसे कि हम कहीं रहते हैं तो डेनिजेन मीन्स रेजिडेंट रेजिडेंट। और यहाँ पे जो सिंबॉलिक लिया गया है लॉयन, तो वो कहाँ रहता है? फॉरेस्ट में। तो उसका रेजिडेंट कहाँ है? फॉरेस्ट है। And they are surrounding by greenery and live in forest. बहुत ग्रीन है वहाँ जहाँ वो रहता है, बिल्कुल फॉरेस्ट है। और उसको वहाँ पे इस तरीके से रिप्रेजेंट करा है जैसे फियरलेस है और एक मतलब जो लॉयन होता है फॉरेस्ट में रहता है, टाइगर एक आ, मतलब उसको किसी चीज़ का फियर नहीं होता, ठीक है। High ranks officer like a kingdom, जैसे किसी किंगडम में एक ऊंची पोस्ट पे कोई, जैसे कोई मंत्री है, मिनिस्टर है, ऐसे किसी पोस्ट पे कोई होता है, राजा है, तो ऐसे ही जंगल का राजा जैसे लॉयन है और टाइगर भी एक तरह का क्या है, हाई रैंक पे माना जाता है फॉरेस्ट के अंदर, और वो बिल्कुल फियरलेस मूव करता है अपने उस एरिया में। एंड शिवलरिक मीन्स होता है someone who belongs to the high post, जो कि ऊंची पोस्ट से बिलोंग करता है। तो ये दोनों वर्ड को अगर हम रिलेट करें, अंडरस्टैंड करें, जो कि पोम्स में पोएट हमें समझाने की कोशिश कर रहा है, that means कि एक जो लॉयन है वो क्या है, कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी इसके अराउंड अराउंड ऑफ ही घूम रही है कि वो एक फियरलेस है और एक हाई रैंक है और इसको रिप्रेजेंट करता है ये दोनों वर्ड, ठीक है। And next question is that why do you think Aunt Jennifer is hands are fluttering through her wool in second stanza? अब जो आंट जेनिफर है उनका हाथ फ्लटरिंग क्यों कर रहा है, कांप क्यों रहा है, and why she finding needle so hard to pull. और जब वो निडल चला रही थी पैनल पे, यानी जिससे वो कढ़ाई कर रही हैं, एम्ब्रॉयडरिंग कर रही हैं उस पैनल पे, तो जब वो निडल पकड़ रही हैं वो बहुत ही मुश्किल से उसको पकड़ पा रही हैं, क्यों? Aunt Jennifer is weaving tigers on the panel. जिस पैनल को पे वीविंग कर रही हैं, बुनाई कर रही हैं, टाइगर को बना रही हैं, तो उनका जो हाथ है, ठीक है, her hands are moving about her wool and she is a finding the needle quite hard to pull. तो अब वो जब उस धागे को खींचने की कोशिश कर रही हैं निडल से, तो बहुत मुश्किल से वो खींच पा रही हैं। The weight of years of her married life is a lying heavy on her hand. That is the relate the meaning here. That means वो कहना चाहते हैं पोएट कि जो उनका मैरिड लाइफ है वो इतना ज़्यादा उनको हैवी बर्डन लग रहा है, इतने साल जो उन्होंने पास आउट पास आउट किए हैं, तो वो एक सिंबॉलिक बन गया है। यानी जो टाइगर के पैनल पे, जो पैनल पे टाइगर बना रही हैं निडल से, और निडल को वो खींच नहीं पा रही हैं, that mean जो मैरिड लाइफ है, ठीक है, मैरिड लाइफ क्या हो गई है, वो टाइगर वो खुद अपने आप को रिलेट कर रही हैं टाइगर से, और पैनल क्या हो गया, मैरिड लाइफ हो गई। और इस मैरिड लाइफ को, ठीक है, अब इतने साल हो गए हैं खींचते खींचते उसके साथ रहते रहते कि अब बस बहुत हो गया, ये बर्डन उनसे सहन नहीं हो रहा। This makes the pulling of the needle so hard, इसीलिए वो निडल उनको बहुत ज़्यादा हार्ड लग रही है। That means अब मैरिड लाइफ का जो टाइम है अभी उनको बहुत ही ज़्यादा क्या हो रहा है, मुश्किल लग रहा है कि उसकी जो हार्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है या उनके हस्बैंड का उनके टूवर्ड बिहेव है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो इसीलिए उनको ये जो फीलिंग है मैरिड लाइफ की वो बर्डन लग रही है। What is suggested by the image, जो उनकी इमेज है massive weight of uncle's wedding band, तो जो उन्होंने रिंग पहन रखी है, यानी जो आ, शादी से पहले जैसे सेरेमनी होती है, रिंग सेरेमनी या फिर सगाई होती है, तो उस टाइम पे रिंग पहनाई जाती है। तो उस टाइम पे जो आ, मतलब उनकी जो शादी की रिंग है तो उसका वेट बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो इमेज है, यानी आप क्वेश्चन कहना चाहता है जो रिंग की इमेज है, ठीक है, अंकल्स वेडिंग बैंड यानी जो अंकल ने उनको पहनाई होगी, उनके हस्बैंड ने उन्हें पहनाई होगी, वो यहाँ पे क्या मीनिंग सजेस्ट कर रहा है, इमेज क्या दे रही है मीनिंग। तो suggest the weight of the harsh and tough experience of Aunt Jennifer's married life. वो सिंपल है कि उनका यही है कि उन्हें मैरिड लाइफ का बहुत ही ज़्यादा टफ और हार्श एक्सपीरियंस रहा है। And the image is quite suggestive, और ये इमेज क्या सजेस्ट करती है, the wedding band is symbolic, ये सिर्फ एक सिम्बॉलिक है जो कि रिप्रेजेंट कर रही है unbreakable bond of marriage between the husband and the wife, यानी उन दोनों के बीच में जो एक बॉन्डिंग है वो बिल्कुल क्या है, अनब्रेकेबल है, और जो मतलब उनको सहन करना बहुत मुश्किल हो रहा है और वहाँ उससे बाहर निकलना भी बहुत मुश्किल है। मतलब उससे जो जिस तरीके से वो रिंग उनके हाथ में अभी तक है तो वो आफ्टर डेथ भी शायद वो रिंग उनके पास रहेगी, मतलब वो उनकी डेथ हो जाएगी लेकिन जो रिंग है वो उसके साथ ही रहेगी उनके हाथ में जैसे कि अभी है। और यानी कहने का मतलब है जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं लाइफ के साथ साथ चल रही हैं और लाइफ के मेरे तो मरने के बाद भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगी। तो जेनिफर यहाँ पे क्या कह रही हैं कि वो अनब्रेकेबल बॉन्ड ऑफ मैरिज है उनके दोनों के बीच में, और वेडिंग जो आ, मतलब रिंग है वो रिप्रेजेंट कर रही है वेडिंग बैंड यानी रिंग जो कि उसके हाथ में है और वो अभी तक रिस्पॉन्सिबिलिटी और ट्रबल और प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रही है, जिस तरीके से फेस कर रही है वो आगे भी वो कंटिन्यू चलने वाला है। और व्हाट और whom is Aunt Jennifer terrify in the third stanza. Third stanza में किसको बोला गया है कि Aunt Jennifer terrified in the third stanza, किससे ज़्यादा टेरिफाई करती हैं, किससे ज़्यादा वो बहुत ज़्यादा डरती हैं। स्टेंजा में बोला है Aunt Jennifer terrified terrified hands, उनके जो हाथ हैं बहुत ज़्यादा टेरिफाइड हो रहे हैं। The old unhappy memories are still fresh in her hand उन माइंड, उनकी जो अनहैप्पी मेमोरीज हैं वो बार बार उनके माइंड में आ जाती हैं और अभी भी हैं। And she had a passed horrible time since after marriage, शादी के बाद से ही उन्होंने बहुत हॉरिबल टाइम अपना बिताया है। The poet has present the marriage burden in from the wedding band ring which is still in her finger, और वो एक मैरिज का जो बर्डन होता है यानी बहुत ज़्यादा लोड होता है, बर्डन होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उसको एक रिंग रिप्रेजेंट कर रही है, सिंबॉलिक रिप्रेजेंट कर रही है कि उसके हाथ में जो रिंग है वो अभी भी है और कंटिन्यू जब से शादी हुई है वो रिंग है, यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी तक है और वो बहुत ही ज़्यादा ट्रबल और प्रॉब्लम मानती है उस रिंग को, रिस्पॉन्सिबिलिटी को, अपनी शादी को। तो ये उसका क्या है, टेरिफाइड हैंड्स, यानी हैंड के थ्रू वो इस चीज़ को क्या कर रहा है, स्टैंजा शो कर रहा है। यानी उसके हाथ में क्या है, रिंग है, और रिंग क्या रिप्रेजेंट कर रही है, मैरिज बर्डन। तो ये सिंपल है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको। And what are the ordeals Aunt Jennifer is surrounding by? Why is the significant that the poet use the word ringed? What are the different meanings of ringed in the poem? Ordeals means क्या होता है, इस डिफ़िकल्ट एक्सपीरियंस, यानी के जो ऑर्डील है, मतलब जो डिफ़िकल्ट एक्सपीरियंस है आंट जेनिफर का, वो क्या है, यानी सराउंडिंग बाय किसके आसपास वो घूम रही है। And why is the significant that the poet use the word ringed, और इसका क्या सिग्निफाई है, क्या महत्व है जो उन्होंने वर्ड यूज़ किया है पोएट ने रिंग्ड, क्या हम उसको किसी और मीनिंग में भी ले सकते हैं, क्या इसका कोई और मीनिंग बता सकते हैं। तो मेन यहाँ पे बोला है Aunt Jennifer is not happy in her married life and her freedom was taken away. वो अपनी लाइफ से बिल्कुल भी खुश नहीं है मैरिड लाइफ लाइफ से, उसकी फ्रीडम क्योंकि शादी ने बिल्कुल ले ली है। And the poet use ringed which signify that she has a wearing her husband's wedding ring and is very oppressed by her husband and burden of the duties, responsibilities of her marriage. The other means of ring is surrounded. कहने का मतलब है स्टूडेंट पूरे क्वेश्चन के पूरा जो थीम सेंटर थीम चल रहा है इस पोम का सेम ही है कि मैरिड लाइफ का बर्डन, मैरिड लाइफ का burden. Each and every answer में आपको यही याद रखना है। टेरिफाई हैंड्स हो गया, रिंग सिम्बलाइज हो गई, या फिर उसका फियर हो गया, या फ्रीडम हो गई। कुछ वर्ड ऐसे हैं जिससे आप सेंटेंस बना सकते हैं, उसके अराउंड ऑफ ही सारा आंसर घूम रहा है और हर आंसर में मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ का आपको ही बताना है। तो सीधी सी बात है वो अपनी मैरिड लाइफ से हैप्पी नहीं है। रिंग जो है वो क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि वो हस्बैंड उसका बहुत ऑप्रेस है, उसको बहुत ज़्यादा दबा के रखता है उसका, और उसने जो ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी लाइफ की निभाई है वो अभी तक निभा रही है। एंड उसकी जो रिंग है the other means of surrounded, यानी उसकी वो बाउंडेड है और रिंग के सराउंडेड ही उसकी लाइफ घूम रही है। यानी जैसे रिंग है उसकी जो ड्यूटीज़ हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसकी मैरिज की, इसी तरीके से वो भी घूम रही हैं उसके आसपास ही। तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, आ, मतलब ऑप्रेस बिहेव को वेडिंग रिंग उसके हस्बैंड का टूवर्ड the Jennifer. और जेनिफर इसीलिए हैप्पी नहीं है क्योंकि उसने ये सब फ्रीडम उसकी खो चुकी है। मेन तो ये चीज़ होती है जब किसी इंसान की फ्रीडम नहीं है, अनहैप्पी है और उसको हमेशा यही लगता है कि ये बहुत ज़्यादा बर्डन है, तो वो उसको कहीं ना कहीं वो जो हैप्पीनेस वाली फीलिंग होती है उसको आती ही नहीं है। And why do you think Aunt Jennifer's created animals that are so different from her own character? What might the poet be suggesting through the difference? This difference is. Aunt Jennifer ने जो एनिमल क्रिएट करा है जबकि उससे बिल्कुल अपोजिट करेक्टर है। जेनिफर बहुत ज़्यादा क्या है, उससे अपोजिट है। क्यों? और फिर भी उसने इसको उस पैनल पे बनाया, एम्ब्रॉयडरी करी है। तो यहाँ पे उसका क्या सजेस्ट है और किस तरीके से वो डिफरेंस है हमें बताना है। The tiger were fearless, वो बिल्कुल डरता नहीं है। जेनिफर बहुत ज़्यादा डरती है। And not happy with her the married life, वो बिल्कुल भी खुश नहीं है अपनी मैरिड लाइफ से। She was oppressed by her husband, उसका हस्बैंड उसको बहुत ऑप्रेस्ड करता है, बहुत ज़्यादा उसको दबा के रखता है। So she decided to design tigers because her wish was to lie live live freely and fearlessly like tigers. अब यहाँ पे जो वो डिसाइड करती है डिज़ाइन करना कि भाई मैं टाइगर्स को का एम्ब्रॉयडरी करूँगी। क्यों? क्योंकि वो चाहती है ऐसी लाइफ को जीना जैसे कि एक टाइगर होता है, टाइगर की लाइफ होती है बिल्कुल फ्रीली फियरलेसली, तो वो कहीं ना कहीं अपने आप को उसकी जगह अपने आप को रख के देखती है, इसीलिए वो डिज़ाइन बनाती है, एम्ब्रॉयडरी करती है टाइगर्स की। And the tigers reflect the inner most desire of being strong and free. Tigers कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट कर रहा है कि वो कितना स्ट्रांग और फ्री है और वो उसके जैसे बनना चाहती है। Even after her death this desire would remain alive through the tigers. और मरने के बाद भी उसकी ये इच्छा है कि वो इस इमेजेस के थ्रू जिंदा रहना चाहती है। जिस तरीके से ये हमेशा ऐसे ही रहेंगे फ्रीलेस और स्ट्रॉन्ग, तो वो भी ऐसे ही रहना चाहती है। Interpret the symbols of found in this poem, यानी उन वर्ड्स को हमें ढूंढना है जो सिंबल शो करे हैं पोएम में, जो अलग अलग सिंबलाइजेस हैं, जैसे ऑडियल्स हो गए, ऑडियल्स हो गए, हार्डशिप हो गई, worries of married lives and terrified hands ringed with ordeals, ये सब जो हैं वर्ड यूज़ करें सिंबलाइज में, ठीक है, सिंबोलिज्म में, और ये सब यूज़ कर रहे हैं massive weight of wedding band और सिंबल सिंबलाइजेज ऑडिल। तो ये सारे सिंबल जो हैं वो किस चीज़ को शो कर रहे हैं? अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस को आंट जेनिफर का, जो उन्होंने सफ़र किया है फिजिकली और मेंटली। तो जितने भी ये सिंबलाइजेस हैं, ये निशान हैं, ये सभी यूज़ किए गए हैं पोएट के थ्रू पोएम में, और सभी मेंटली और फिजिकली सफ़र को बता रहे हैं कि आंट जेनिफर ने इस चीज़ को सफ़र किया है अपनी मैरिड लाइफ में। Do you sim sympathize with Aunt Jennifer, यानी आपको उस पर कोई सिंपैथी है आंट जेनिफर से। What is the attitude of the speaker toward Aunt Jennifer? Poet का क्या आ, मतलब एटीट्यूड है जेनिफर के लिए? Yes, we do sympathize with the Aunt Jennifer. हम बहुत ज़्यादा सिंपैथाइज हैं, बहुत ज़्यादा हमें उसके साथ सिंपैथी है। She has experienced hardship and ordeals during her married life. उन्होंने बहुत डिफ़िकल्ट टाइम देखा है प्रॉब्लम देखी है लाइफ में। And the attitude of the speaker toward Aunt Jennifer is equally sympathetic. उसको भी बहुत ज़्यादा सिंपैथी है जेनिफर के साथ, पोएट को भी। तो ये बहुत ही ज़्यादा इजी पोम है स्टूडेंट, इसमें कोई भी डिफ़िकल्ट ऐसा है नहीं वर्ड या बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन है जिसको आप इजीली समझ ना पाएँ। सिर्फ सिंपल है कि टाइगर से अपने आप को उसने रिलेट किया हुआ है इसमें पोम में, और, और वो इसलिए बनाती है क्योंकि कहीं ना कहीं वो उससे अपने आप को रिलेट कर रही है, वो ऐसी लाइफ जीना चाहती है जबकि वो ऐसी लाइफ नहीं जी पा रही अपनी मैरिड लाइफ में। अपनी मैरिड लाइफ से बिल्कुल हैप्पी नहीं है और रिंग जो उसके हाथ में है वो एक ट्रबल को शो और प्रॉब्लम को शो करता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी को शो करता है कि लाइफ के साथ साथ जब <clears throat> मैरिड होती है तो कितनी हार्डशिप, डिफ़िकल्टीज़, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं और वो अब तक उन चीज़ों को निभा रही है, जैसे कि उसके हाथ में जो रिंग है, शादी की रिंग अभी तक उसके हाथ में है, तो सेम वही है। और वो कहती है मेरे मरने के बाद भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे साथ ही रहेंगी, जैसे मेरी ही रिंग है और ये मेरे से नहीं हट सकेंगी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी या प्रॉब्लम्स या डिफ़िकल्टीज़। तो इसी के साथ हमारा ये फ्लैमिंगो बुक और ये चैप ये जो पोम का चैप्टर है फिनिश होता है। और नेक्स्ट वीडियो में हम अब नेक्स्ट बुक फिनिश करेंगे, ठीक है। Thank you, thank you so much, keep watching, keep learning.